हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। दोस्तों मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट बताने वाला हूं जहां पर बिना alimony के divorce ग्रांट हुआ पति को। अब पति divorce तो लेना चाहता है क्योंकि वो पूरी तरह से फंसा हुआ है, उसके ऊपर कई सारे केसेस चल रहे हैं और बहुत लंबा समय गुजर चुका है अपनी पत्नी से अलग रहते हुए। अब ऑप्शन क्या है उसके पास? कुछ भी ऑप्शन नहीं होता, तो फाइनली उसको अपनी तरफ से divorce ही फाइल करना पड़ता है। अब divorce फाइल करने के बाद भी उसके सामने दो चीज़ें होती हैं, दो चैलेंज होते हैं। एक तो उसका divorce का केस खारिज ना हो जाए, यानी उसको divorce की डिग्री पास हो जाए, और दूसरा ऐसा ना हो जाए कि बहुत बड़ी alimony उसके ऊपर लगा दी जाए। तो दोस्तों ऐसा ही कुछ ये मामला है जो आगे तक गया और पति को इस मामले में रिलीफ मिला। आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। यहाँ पर पति पर लगाई गई alimony के आदेश को ही खारिज कर दिया गया। आखिरी तक वीडियो में बने रहेगा। अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया तो फटाफट Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर लें और पूरे वीडियो को ध्यान से देखें। यहाँ पर पति ने अपनी तरफ से Section 13 of Hindu marriage act में क्रूरता और परित्याग के आधार पर तलाक का वाद दायर किया था। अब जब इस केस में पत्नी ने अपना रिप्लाई फाइल किया तो उसने पति की सारी बातों को डिनाई कर दिया, अपने ऊपर लगाए हुए सारे एलिगेशन को भी डिनाई कर दिया। अब लास्ट में पूरा जब ट्रायल चला, ट्रायल चलने के बाद पति के फेवर में divorce की डिक्री पारित कर दी गई और साथ ही उसको 15 लाख रुपए alimony का एवं 10,000 रुपए लिटिगेशन एक्सपेंसेस का पत्नी को देने के लिए ऑर्डर किया गया। अब पति को तो divorce चाहिए था तो divorce की डिक्री उसको मिल गई, इससे तो वो सेटिस्फाइड था, लेकिन उसको 15 लाख रुपए परमानेंट alimony देनी पड़ेगी। इस चीज के लिए उसने इस आदेश को हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। उसने हाई कोर्ट में अपील डाली कि जो 15 लाख रुपए alimony का ऑर्डर हो गया है ये गलत है। अब हाई कोर्ट ने पूरे मामले के तथ्यों और परिस्थितियों को देखा और फाइनली जो पति की अपील थी उसको डिसमिस कर दिया। अब पति अपनी तरफ से एक स्पेशल लीव पिटीशन लेके माननीय supreme court में आया। अब माननीय supreme court ने दोनों ही पक्षकारों को सुना, सारा मटेरियल ऑन रिकॉर्ड जितना भी था उन सबको देखा और उसके बाद अपना डिसीजन लिया। और माननीय supreme court ने कहा कि फैमिली कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों ने ही जो परमानेंट alimony का ऑर्डर किया है इसमें एरर है और दोनों ने ही अपना माइंड अप्लाई नहीं किया, पूरा विश्लेषण नहीं किया, पति की इनकम और उसकी कैपेसिटी और पत्नी की इनकम और उसकी कैपेसिटी किसी भी चीज को ध्यान में नहीं रखा, कोई विश्लेषण नहीं किया, जो कि बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। ये ऑर्डर करते हुए अपना माइंड दोनों ही कोर्ट ने बिल्कुल भी अप्लाई नहीं किया। और इस ऑर्डर में खास बात यह है कि क्यों 15 लाख रुपए की परमानेंट alimony लगा दी गई, उसका कोई रीजन भी मेंशन नहीं किया। तो यहां पर माननीय supreme court ने कहा कि हम इस प्रकार के ऑर्डर नहीं कर सकते हैं और फैमिली कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों के ही ऑर्डर को सेटिस्फाइड कर दिया। और फैमिली कोर्ट को ऑर्डर दिया कि on the basis of merit within 6 month इसको दोबारा से फ्रेश तरीके से डिसाइड किया जाए। तो इस प्रकार से दोस्तों यहां पर पति को divorce भी मिल गया। उस पर जो मोटी परमानेंट alimony लगा दी गई थी 15 लाख रुपए, उस ऑर्डर को भी कैंसिल करके फैमिली कोर्ट को बोला गया मेरिट के बेस पे देखिए। मेरिट का बेस क्या है कि जो भी पति की एक्चुअल इनकम होगी उसके आधार पर alimony डिसाइड होगी, तो जाहिर सी बात है वो बहुत ही रीजनेबल होगी। जस्ट इस आधार पर कि पति है तो इसको देना ही है तो इतना कर देते हैं, तो ये कोई बात नहीं होती। जो भी चीज़ें होती है वो जो on paper on record material fact है उसके आधार पर तय होना चाहिए। तो दोस्तों ये जजमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है उन सब लोगों के लिए जो divorce में गए हैं, क्योंकि alimony वाला फैक्टर उनके सामने भी आज ना तो कल आना ही है। और आप लोगों की हेल्प के लिए जजमेंट का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप पूरे मामले की जानकारी ले सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.